हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Kirti_TheIndoCanadianExplorer। आज आपको बताऊंगा मैं डे लाइट सेविंग्स के बारे में, जो कि canada, अमेरिका, कई कंट्रीज़ में प्रैक्टिस किया जाता है। November first week में हमारी घड़ियाँ एक घंटा पीछे हो जाती हैं रात को दो बजे। तो जब दो बजते हैं उसको वापस एक बजे पे लाया जाता है, उसको हम डे लाइट सेविंग्स कहते हैं। उसके बाद फिर घड़ियाँ चेंज होती हैं मार्च के सेकेंड वीक में, घड़ियाँ एक घंटा आगे जाती हैं। और वो इसलिए क्योंकि ज्योग्राफिकली स्पीकिंग canada और अमेरिका जैसा कंट्री बहुत बड़ा है। canada में 6 timezone हैं। यहाँ पे अगर न्यू फाउंडलैंड, नोवा स्कोशिया है और इधर वैंकूवर है, तो यहाँ पे मान लीजिए सुबह नौ बजे हैं आज टोरंटो में, तो हमारे पास एडमंटन में सुबह सात बजे होते हैं और वैंकूवर में सुबह छः बजे होते हैं। इस तरह से हमारा timezone चलता होता है canada में।
Daylight Saving की शुरुआत हुई थी 1908 में canada में थंडर बे में। उसके बाद 1916 में germany ने ऑफिशियली शुरू किया और उसके बाद यूएस ने फॉलो किया।
तो वो घड़ियाँ आगे पीछे इसलिए करते थे, एक तो उनकी एनर्जी कंजम्पशन फैक्ट्री की तरफ ज़्यादा जाती थी और रेजिडेंशियल एरियाज़ को सूरज की लाइट के हिसाब से सुबह लाइट ज़्यादा मिलती थी या रात तक ज़्यादा मिलती थी, इस हिसाब से। दूसरा रीज़न जो टाइम जोन्स चेंज होने का है, जो सॉरी टाइम जोन्स नहीं, डे लाइट सेविंग्स चेंज होने का है, वो ये है कि यहाँ पे एक कॉमन टाइम फ्रेम मिलता है काम करने के लिए। मान लीजिए अब यहाँ पे न्यू फाउंडलैंड में और वैंकूवर में अगर तीन चार घंटे का डिफरेंस है, तो सुबह जब उनके आठ बजे बैंक खुलता है तो यहाँ पे सुबह चार बजे, वेयर जब यहाँ पे बारह बजते हैं तो वो स्टिल वर्किंग आवर में होते हैं। इस वजह से वो आपको जो है टाइम क्या कहते हैं अलग-अलग चेंज करके एडवांटेज मिलता है। और जोग्राफिकली स्पीकिंग इतनी लंबी कंट्रीज़ हैं, यहाँ से अगर आप फ़्लाइट पकड़ोगे इधर आने के लिए तो कई बार साढ़े चार पाँच घंटे की फ़्लाइट्स भी हैं सिर्फ और सिर्फ canada में travel करने के लिए। तो टाइम चेंज होना इनकी एक मतलब रिक्वायरमेंट है। कई लोग आज डे लाइट सेविंग्स के फेवर में हैं और कई लोग अगेंस्ट इसके बोलते हैं, और मैं उस चीज़ को दोनों पहलुओं को थोड़ा सा अब समझना शुरू हो गया हूँ यहाँ पे रह के। कारण ये दौर अलग था, इतने ज़्यादा कंप्यूटराइज्ड चीज़ें नहीं थी, इतने एनर्जी सोर्सेज नहीं थे। अब आज की डेट में कंप्यूटराइज्ड माहौल है और एनर्जी सोर्सेज हैं, तो इस वजह से कई लोग जो कहते हैं कि अब हमें इसको हटा देना चाहिए, वो भी हो सकता है उनका लॉजिक ठीक हो कि अब पहले जैसा माहौल नहीं है। यहाँ पे शिफ्टें अब तीन तीन शिफ्टें चलती हैं, मॉर्निंग शिफ्ट अलग है, आफ्टरनून अलग है और नाइट शिफ्ट अलग है।
जबकि पुराने टाइम में सिर्फ मॉर्निंग और आफ्टरनून शिफ्ट होती थी। तो अगर वो कहते हैं कि अब इसको हटा देना चाहिए, हो सकता है वो ठीक कह रहे हों, भाई मैं कोई साइंटिस्ट नहीं हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उनका जो नज़रिया है उसको भी ट्रायल देनी चाहिए, हो सकता है वो ठीक हो जाए। और एनर्जी रिसोर्सेज तो आजकल हर कोई कंट्री रिन्यूएबल एनर्जी पे लगे हुए हैं फोकस करने और ढूँढने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए, तो हो सकता है इसका फ़ायदा मिलता हो। मेरे को हैरानी ये होती है, देखने वाली चीज़ ये होगी कि canada के 6 timezone हैं, हमारे तो फिर कम है, रशिया जैसी कंट्री के 11 timezone हैं। तो अगर कुछ नया होगा तो मेरे को अभी भी ये हैरानी होती है कि रशिया में किस तरह से वो देखेंगे, क्योंकि उनके तो 11 timezone हैं और कई बारी वही आपस में 5-5 घंटे पीछे चल रहे हैं। सो ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ होगी देखने के लिए। जो लोग कहते हैं कि Daylight सेविंग्स बंद कर देना चाहिए, उनका एक ओपिनियन है, और वो ओपिनियन सिर्फ ओपिनियन नहीं है, कुछ स्टडीज़ हुई हैं पास्ट में जिसमें यह बताया गया कि जब मार्च में घड़ियाँ एक घंटा आगे की जाती हैं तो लगभग 23 घंटे मिलते हैं टोटल पूरे दिन में, उसमें काम भी होता है, या जिन्होंने अर्ली मॉर्निंग काम शुरू करना है स्पेशली उनके लिए कि उनको एक घंटा कम मिला सोने का, एक घंटा कम मिला काम करने का, और उस वजह से कई लोग पूरा हफ्ता थोड़ा डिप्रेस होते हैं या हेल्थ इश्यूज़ आते हैं। तो कई लोगों का ये भी मानना है कि वो हेल्थ केयर के ऊपर हेल्थ केयर के ऊपर ज़्यादा असर पड़ता है और उस टाइम सिक कॉल्स आती हैं, उस टाइम कई लोग बेचारे डिप्रेस हो जाते हैं या कुछ लोगों को हार्ट अटैक भी आया है। तो वो चीज़ें ज़रूर देखने लायक होंगी कि भाई अगर वो चीज़ कंसिडर की जाए तो हो सकता है जो लोग इसके अगेंस्ट बोलते हैं वो ठीक कह रहे हों। यहाँ पे जो लोग फेवर में हैं Daylight सेविंग्स के कि टाइम आगे पीछे होना चाहिए नवंबर और मार्च में, उनका रीज़न ये होता है कि वो कहते हैं जब डे लाइट ज़्यादा होती है, मतलब सूरज का टाइम ज़्यादा होता है, जब रात को 9:45 तक सनसेट होता है, वो उनका ये मानना है कि उनको खेलने का, जॉगिंग करने का टाइम बच्चों के लिए, अपने लिए हेल्थ पे टाइम ज़्यादा मिलता है एंजॉय करने के लिए, स्पेंड करने के लिए, या जिनके पास में पेट्स हैं वो अपने डॉग्स को लेके बाहर जाते हैं, लंबी सैरों पे जाते हैं। सो उनको ये मानना है कि हेल्थ के लिए एक घंटा एक्स्ट्रा मिलता है Daylight Saving की वजह से। और उसके अलावा एक जो बड़ा फैक्टर जिसको काफ़ी लोग मानते हैं कि Daylight Saving की वजह से क्रिमिनल एक्टिविटी कम हो जाती है, क्योंकि चोरी चकारी का काम कम हो जाता है, क्योंकि एक जैसा टाइम नहीं होता, तो डे लाइट ज़्यादा होने की वजह से जो घड़ी ने एडजस्टमेंट की है उसकी वजह से थोड़ी चोरी चकारी में कम देखने को मिलता है। आज आपको Daylight सेविंग्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है, हो सकता है आपको अच्छी लगे। एंड मेरे चैनल को ज़रूर शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। तब तक बाय बाय।